Hi everyone, so today we are going to discuss class 10th PT2 sample paper. तो ये जो PT2 है इसमें ये 40 मार्क्स का है और इसमें जो है चैप्टर वन टू नाइन आपका नंबर सिस्टम से एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री तक पूरा आया है। तो देख लीजिए आप, क्वेश्चन है पहला है नंबर सिस्टम से, वही फार्मूला जो हमारा है H C F into L C M is equal to product of two number, वही इसमें लग जाएगा। फिर ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन है, एक्स ज़ीरो है वाई थ्री है, मतलब वाई एक्सिस पूरी बनेगी इसमें। फिर ए पी पे दिया गया है कि सेम कॉमन डिफरेंस है, तो फर्स्ट टर्म और माइनस वन है और सेकंड टर्म जो है माइनस एट है, तो डिफरेंस बताना है फोर्थ टर्म का। तो डी हम लोग यहाँ पे कॉमन ले लेंगे। फिर बाद में मतलब A N equal to A plus N minus one into D होता है, तो N minus one into D दोनों में सेम आएगा, तो ए जो हमारा माइनस वन है और ए माइनस सेवन, इसको हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। फिर ट्रायंगल ए बी सी, इसमें डी ई पैरेलल है ए बी के और ए बी की वैल्यू ए दी गई है, डी ई की एस एक्स दी गई है और बी ई की बी दी गई है और ई सी की सी दी गई है। तो इसमें हम लोग सिमिलैरिटी का लगा के प्रूव कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। फिर फिफ्थ है, for some integer n the odd integer is represented in form of two n plus one. तो किसी भी ऑड नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए इसमें बताया गया है कि टू प्लस वन हमारा फार्मूला रहेगा। तो आप इसको चेक भी कर सकते हैं। जैसे टू एन है तो किसी भी ऑड नंबर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो इवन नंबर आएगा। तो रीज़न दिया गया है टू एन रिप्रेजेंट करता है इवन नंबर और two n plus will plus one will represent odd. ये एकदम सही है, आप आंसर आपका ए होगा क्योंकि एजर्सन भी सही है, रीज़न भी सही है और रीज़न जो है सही एक्सप्लेन कर रहा है एजर्सन को। फिर यहाँ पॉलिनोमियल से क्वेश्चन दिया गया है, आप अल्फ़ा प्लस बीटा और अल्फ़ा इंटू बीटा करके इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। फिर के की वैल्यू निकालनी है कि उसके अगर इक्वल रूट हो, मतलब B square minus four A C आपका आ जाएगा ज़ीरो के बराबर, तो उसमें आप वैल्यू रख दीजिएगा, आपकी, आपका आंसर आ जाएगा। फिर कौन सी टर्म ए पी की सेवेंटी एट है, तो देखो इसमें हम देख सकते हैं कि ए हमारा थ्री है और बी हमारा वो जो डी है कॉमन डिफरेंस वो इसमें आ जाएगा फाइव, एट माइनस थ्री करके, और ए एन को हम लोग सेवेंटी एट लेट कर लेंगे। फिर इससे पूरा फार्मूला लगा के हम लोग एन की वैल्यू निकाल लेंगे। फिर क्वेश्चन नाइन है हमारा, फाइंड करना है coordinate of point which divide करते हैं join of minus one comma seven and four comma minus three in the ratio two is to three.
तो इसमें रेशियो दिया गया है और कोऑर्डिनेट बताना है पॉइंट का जो कि डिवाइड करता है जॉइन इन दोनों का। तो रेशियो दिया गया है, हम लोग x कॉमा वाई लिख लेंगे और x one x two y one y two किसी को भी लेट कर लेंगे और फिर उसमें सेक्शन फार्मूला लगा के आंसर आ जाएगा। फिर सेक्शन सी में सॉल्व करना है सिस्टम ऑफ इक्वेशन और एम की वैल्यू निकालनी है। तो हम लोग इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड या फिर एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर लेंगे। फिर y की वैल्यू x की वैल्यू इस इक्वेशन में रख देंगे, फिर उससे m की वैल्यू आ जाएगी। Prove that root three irrational. ये आपका नंबर सिस्टम से है, ये वाला सबसे इजी क्वेश्चन है क्योंकि ये वाला क्वेश्चन इतनी बार हर कोई ट्राई कर लेता है कि सबको आ ही जाता है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, पहले रूट थ्री को रैशनल प्रूव करेंगे, फिर जो है करते करते हम लोग एक ऐसा मतलब दिखाएंगे, उसमें पहली इक्वेशन आएगी कि थ्री जो है पी को डिवाइड कर रहा है, दूसरी इक्वेशन क्या आएगी कि थ्री जो है क्यू को भी डिवाइड कर रहा है। तो फ्रॉम वन एंड टू हमारा थ्री जो है दोनों को डिवाइड कर रहा है, पर हमने क्या लेट किया था कि पी और क्यू को प्राइम है, तो हमारा जो रूट थ्री है वो एक कॉन्ट्राडिक्ट हो जाता है, तो रूट थ्री हमारा इरेशनल हो जाता है। फिर ट्वेल्थ क्वेश्चन में हमें रेशियो बताया गया है कि ये कि हमारा ए और बी डिवाइड करता है एक्सिस एक्सिस, तो हमें फाइंड करना है coordinate of point of division. तो एक्स एक्सिस हमें डिवाइड करती है, तो एक्स एक्सिस पे वाई की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो एक्स कॉमा ज़ीरो ले लेंगे। और रेशियो कैसे निकालेंगे, तो रेशियो निकालना है तो हम लोग के इस टू वन ले लेंगे, उससे बस हमारा रेशियो निकल आएगा। फिर स्टेट करना है, प्रूव करना है बीपीटी। बीपीटी वाला हम लोगों को सबसे पहले जब ट्रायंगल पढ़ते हैं यही पढ़ाया जाता है और हम लोग यही पढ़ते भी हैं। बुक में भी आपके दिया गया है कि बीपीटी को कैसे दो ट्रायंगल बना लेंगे, ट्रायंगल के अंदर ए डी ई और डी ई सी, और उसी को एक साइड लेंगे दूसरी साइड लेंगे, दोनों को इक्वल कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा और ये प्रूफ हो जाएगा। फिर फोर्टीन में है, फोर्टीन में हम लोग इसकी वैल्यू रख देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। फिर सेक्शन ई, ये वाला आपका नंबर सिस्टम से बेस्ड है। इसमें बताया गया है कि ये कुछ लोग जा रहे हैं साइकिल से, तीन लोग हैं और एक बजाता है नाइन मिनट पे बेल, दूसरा बजाता है ट्वेल्व मिनट पे बेल और फिर फिफ्टीन मिनट के बाद तीसरा बेल बजाता है। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया कि कब वो सब लोग साथ में बेल बजाएंगे, तो इसका हम लोग निकाल लेंगे। फिर एलसीएम लेके, फिर बाद में अगर बताया गया कि अगर सचिन और विराट ही इस गेम को खेले तब फिर वो लोग अगली बार कब बेल बजाएंगे, इसका भी हम लोग उनका एलसीएम लेके निकाल लेंगे। फिर इसमें सी में दिया गया है फाइंड एलसीएम ऑफ नंबर जिसका प्राइम फैक्टर है three into five square and three की पावर टू इंटू सेवन की पावर टू। तो एलसीएम निकालने के लिए हम लोगों को हाईएस्ट पावर ले लेना पड़ेगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू इंटू सेवन की पावर टू।
फिर सिक्सटीन में दिया गया है कि एक एक संजय नाम का व्यक्ति है, वो होम से जो है ऑफिस जाता है, पर वो होम से ऑफिस डायरेक्टली नहीं जाता, पहले वो बैंक में जाता है, फिर अपने डॉटर के स्कूल जाता है, फिर ऑफिस जाता है। तो पहले पूछा गया है कि हाउस और बैंक के बीच की दूरी कितनी है, तो हमें कोऑर्डिनेट दिए गए हैं, डिस्टेंस फार्मूला लगा देंगे X two minus X one into Y two minus Y one और अंडर रूट। फिर दूसरा क्या है कि बैंक और डॉटर के स्कूल के बीच में कितनी डिस्टेंस है, ये भी हम लोग इसी तरह से कर लेंगे। फिर total distance travelled by Sanjay between house and office, फिर हाउस एंड ऑफिस के बीच में कितनी डिस्टेंस उसने ट्रैवल की, तो इसमें हम लोग हाउस और बैंक का डिस्टेंस, बैंक और डॉटर का डिस्टेंस और डॉटर और ऑफिस का डिस्टेंस को ऐड कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये था हमारा पूरा चैप्टर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you and bye bye.